आप लोग देखते हैं कि हमारे देश में एक Supreme court है जिसे आप लोग उच्चतम न्यायालय के नाम से भी जानते हैं और ये हमारी सर्वोच्च न्यायालय है। आप देखिए, आपको भली अपने नेताओं पर भरोसा हो या ना हो, पुलिस व्यवस्था पर भरोसा हो या ना हो, लेकिन आपको न्यायिक व्यवस्था पर भरोसा रहता है। और आप लोग कहते रहते हैं कि हमें न्यायपालिका पर भरोसा है, जो फैसला देगी सही देगी। और आप देखते हैं कि साक्ष्यों के आधार पर, सबूतों के आधार पर हमारी Supreme court हर फैसला देती है। और अभी हाल ही में आपने देखा है कि Supreme court के मुख्य न्यायाधीश धनंजय वाई चंद्रचूड़ बनाए गए हैं। तो आज हम लोग इनके बारे में भी बात कर लेंगे, Supreme court के बारे में बात करेंगे और इनके द्वारा कुछ फैसले पहले दिए गए और जिन फैसलों में ये भी शामिल रहे उन फैसलों पर भी हम लोग देख लेंगे। और अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सिविल सर्विस हो, स्टेट PCS हो, वनडे एग्जाम हो, तो आप लोगों के लिए ये टॉपिक काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है। और वैसे भी मेरा मानना है कि अगर आप भारत में रह रहे हैं तो भारत की न्यायपालिका के बारे में आपको कम से कम एक सामान्य जानकारी होनी चाहिए। Supreme court की बात करते हैं हम लोग तो आप देखेंगे एक संवैधानिक संस्था है। संविधान के अनुच्छेद 124 के तहत इसकी स्थापना की बात कही गई है। और इसकी स्थापना की बात करें तो 1 अक्टूबर 1937 में फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के रूप में इसकी स्थापना हुई थी। आगे चलकर आप देखते हैं कि 28 जनवरी 1950 में इस Supreme court के रूप में इसकी स्थापना होती है। और आप देखेंगे वर्तमान में इसमें 34 न्यायाधीश हैं, जिसमें से एक मुख्य न्यायाधीश है और 33 अन्य न्यायाधीश हैं। और इनके सेवानिवृत्ति की उम्र पैंसठ साल रखी गई है। कितनी? पैंसठ साल रखी गई है। और इनसे पहले कौन थे हमारे मुख्य न्यायाधीश? तो ये थे उदय उमेश ललित और इनका टर्म खत्म हुआ है। अब आ चुके हैं डी वाई चंद्रचूड़। कौन आ चुके हैं? D Y Dhananjay Y Chandrachud. और आपको बता दूं, इससे पहले इनके पिता भी मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं, जिनका नाम अगर आप लोग देखें ना तो इनका नाम था, क्या नाम था इनका? Why we Chandrachud. और आप देखेंगे कि ये भी मुख्य न्यायाधीश रहे हैं और भारत के सोलह भी मुख्य न्यायाधीश के रूप में इन्होंने काम किया था। और इनके बेटे पचासवें मुख्य न्यायाधीश बने, ठीक है। और 22 फरवरी 1978 से 16 जुलाई, माफ करिए 11 जुलाई 1985 तक यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ हमारे मुख्य न्यायाधीश रहे थे। और अब इनके बेटे कौन है? डी वाई यानी कि धनंजय चंद्रचूड़। ये पचासवें हैं, ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगर हम लोग धनंजय की बात करें तो आप देखेंगे कि इनका जन्म कब हुआ था? इनका जन्म हुआ था 11 नवंबर उन्नीस सौ उनचास में बॉम्बे स्टेट में। और इनकी पत्नी कल्पना दासो, इनकी दो आप देखेंगे इन्होंने सेंट स्टीफन कॉलेज नई दिल्ली से बीए किया हुआ है, विधि संकाय दिल्ली से एलएलबी किया हुआ है, हार्वर्ड लॉ स्कूल से एलएलएम और एसजेडी किया हुआ है। और लंबे समय तक आप देखिए मुख्य न्यायाधीश के पद पर रहेंगे ये। और आप लोगों को एक और बात बता दूं कि ये इलाहाबाद उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश और बॉम्बे उच्च न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश भी रह चुके हैं। कौन? डीवाई चंद्रचूड़। तो इनके बारे में याद रखिए, इनके पिता हैं और इनसे पहले उदय उमेश ललित थे। ये उनकी पिक्चर आप लोग देख रहे हैं। देखिए हमारा प्यारा भारत है, दिल्ली में आप देखते हैं अपना न्यायालय। तो इनके कुछ फैसले आप लोग देख लीजिए, उसके बाद हम लोग Supreme court के बारे में बात करेंगे, किस तरह से मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति होती है और भी महत्वपूर्ण पॉइंट है। तो आप देखेंगे इनने इसमें पहला निजता का अधिकार। तो 2017 में जस्टिस एस के एस पुत्तुस्वामी बनाम भारत संघ के मामले में Supreme court ने निजता को व्यक्ति का मौलिक अधिकार माना था और यह फैसला डेटा की सुरक्षा और प्राइवेसी के आधार को सुनिश्चित करने के लिए Supreme court की नौ जजों की संविधान पीठ ने दिया था। अब आप में से कई लोग ये सवाल पूछते रहते हैं कि नौ, पाँच, सात, तेरह, ग्यारह इस तरह की विषम संख्या क्यों रखी जाती है पीठ में, जजों की संख्या? तो देखिए, और सम संख्या क्यों नहीं रखी जाती है, नौ की जगह आठ रख देते। लेकिन इसमें आप देखिए कि आठ अगर रखते और मान लीजिए चार उसके पक्ष में होते, चार उसके विपक्ष में होते, कोई निर्णय ही नहीं निकलता। नौ रखने का मतलब ये रहता है कि अगर मान लीजिए पांच भी अगर उसके पक्ष में, चार उसके विपक्ष में, तो कोई तो हल निकलेगा। अगर उसके पांच उसके विपक्ष में, उसके चार उसके पक्ष में, तो कोई तो निर्णय निकलेगा। तो इसीलिए आप देखते हैं कि सम संख्या विषम संख्या रखी जाती है, कम से कम एक ज्यादा किसी में रहेगा, कोई रिजल्ट तो हर हाल में निकलेगा। इस पीठ में जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ भी शामिल थे और दरअसल उन्होंने इकतालीस साल पहले अपने पिता जस्टिस वाई वी चंद्रचूड़ द्वारा दिए गए फैसले से अलग फैसला दिया था और अपने फैसले में उन्होंने लिखा था कि निजता का अधिकार संविधान में निहित है और यह अनुच्छेद इक्कीस के तहत जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता की गारंटी से निक, निकल कर आता है। हालांकि Supreme court ने यह भी कहा था कि अनुच्छेद इक्कीस के तहत प्राप्त निजता का अधिकार, ये आप देखेंगे, निश्चित और असीमित नहीं है। और आप देखिए ये इक्कीस अनुच्छेद इक्कीस से आपकी परीक्षाओं में भी क्वेश्चंस कई बार पूछ लिया है, तो इस पर भी ध्यान दीजिएगा आप लोग। और दूसरा फैसला अगर आप लोग देखें तो ये था इनका, डिस्कस करेंगे वह समलैंगिकता को अपराध की श्रेणी से बाहर करना। Supreme court द्वारा आईपीसी की धारा तीन सौ सतहत्तर को खत्म करने वाले फैसले में भी जस्टिस चंद्रचूड़ शामिल थे। धारा तीन सौ सतहत्तर को सबसे पहले साल उन्नीस सौ चौरानवे में चुनौती दी गई थी और 6 सितंबर दो हज़ार अठारह को इस पर फैसला सुनाते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने समलैंगिकता को अपराध श्रेणी से बाहर रख दिया था और इसके साथ ही आईपीसीसी आईपीसी की धारा तीन सौ सतहत्तर को खत्म कर दिया गया था। इस फैसले को सुनाते हुए जस्टिस चंद्रचूड़ ने कहा था, एलजीबीटी लोगों के निजी जीवन में झांकने का अधिकार किसी को नहीं है। आजकल आप देख भी रहे हैं, कोई भी किसी से भी शादी रचा ले रहा है, लड़की लड़की से, लड़का लड़का से, तो इस सब की बात हो रही है, ठीक है।
और तीसरा आईपीसी की धारा चार सौ संतानवे का समाप्त करना किया जाना, इसमें भी वो शामिल थे। तो Supreme court ने 10 अक्टूबर 2022 2017 को एक याचिका दाखिल कर दावा किया था कि धारा चार सौ संतानवे पुरुष से भेदभाव करती है और संविधान के आर्टिकल 14, 15, 21 का उल्लंघन करती है। इस पर सुनवाई करते हुए Supreme court ने 27 सितंबर 2028 को धारा चार सौ संतानवे को असंवैधानिक करार दिया था और इस धारा के तहत विवाहेतर संबंधों यानी अडल्टरी को अपराध बताया गया था। कोर्ट ने पाया कि आईपीसी की धारा चार सौ संतानवे व्यभिचार संविधान के अनुच्छेद 14, 15 और 21 का उल्लंघन करता है। इस फैसले में भी जस्टिस चंद्रचूड़ शामिल थे। अयोध्या विवाद पर भी उनका फैसला काफी महत्वपूर्ण था। जो आप देखते हैं कि बाबरी मस्जिद और राम जन्मभूमि का मामला चला आ रहा था, लंबे समय तक चला। आप देखिए जस्टिस चंद्रचूड़ Supreme court की उस बेंच में भी शामिल थे जिसमें अयोध्या का विवाद फैसला दिया था। और 9 नवंबर 2019 को पांच जजों की संविधान बेंच ने विवादित जमीन को हिंदू पक्ष, पक्षकारों को सौंपने का आदेश दिया था। साथ ही high court ने यह भी माना था, Supreme court ने, कि 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद के को गैरकानूनी तरीके से गिराई गई थी और मुसलमानों की मस्जिद के लिए अयोध्या में ही पांच एकड़ जमीन उपलब्ध करवाने का भी निर्देश दिया था। और 9 नवंबर को ही आप देखिए Supreme court के मुख्य न्यायाधीश बने हैं। और उनका अंतिम फैसला अविवाहित महिलाओं को सुरक्षित गर्भपात का अधिकार का भी, इसमें भी वो शामिल थे। जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने एक हालिया फैसले में कहा था कि अविवाहित महिलाएं भी 20 से 24 सप्ताह की अवधि में गर्भपात कराने का की हकदार हैं। दरअसल एक 25 वर्षीय अविवाहित गर्भवती महिला को 24 सप्ताह का गर्भ था और जो कि अपने रिश्ते के विफल होने के बाद यह गर्भपात कराना चाहती थी और दिल्ली high court ने उस ऐसा, उसे ऐसा करने से मना कर दिया था क्योंकि कोर्ट के मुताबिक गर्भावस्था की चिकित्सा समाप्ति नियम 2003 अविवाहित महिलाओं को कवर नहीं करता है। high court ने कि इस आदेश के खिलाफ महिला ने medical termination of pregnancy act 1971 के सेक्शन 3 को Supreme court में चुनौती दी थी और इस महिला की याचिका पर सुनवाई करते हुए Supreme court ने माना एक अविवाहित महिला को सुरक्षित गर्भपात करने से वंचित करना भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत उसकी व्यक्तिगत स्वायत्तता और स्वतंत्रता का उल्लंघन है। तो इस फैसले में वो शामिल थे बाई डी वाई चंद्रचूड़। अब आप देखेंगे कि चंद्रचूड़ का अपेक्षाकृत दो वर्ष का लंबा कार्यकाल होगा और वे 10 नवंबर 2024 को 2024 को सेवानिवृत्त होंगे। और भारत की अगर मुख्य न्यायाधीश की बात करें, सीजीआई की बात करें, तो सीजीआई को भारत का नागरिक होना चाहिए, भारतीय नागरिक होना चाहिए और निम्नलिखित और भी अर्हताएं होनी चाहिए उनके पास। कम से कम पाँच साल के लिए उच्च न्यायालय का न्यायाधीश हो या दो या दो से अधिक न्यायालयों का न्यायाधीश रहा हो, या कम से कम दस वर्षों तक किसी उच्च न्यायालय या दो या अधिक ऐसे न्यायालयों के में अधिवक्ता रहा हो, या राष्ट्रपति की राय में प्रतिष्ठित विधिवेत्ता रहा हो, ऐसे व्यक्ति को मुख्य न्यायाधीश बन सकता है। ठीक है, अगर मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की बात होती है तो सीजीआई और सर्वोच्च न्यायालय एससी के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा संविधान के अनुच्छेद 124 खंड 2 के तहत की जाती है। इस आर्टिकल को भी आप लोग याद रखिएगा। जहां तक सीजीआई का सवाल है तो निर्वर्तमान सीजीआई अपने उत्तराधिकारी की सिफारिश करता है और केंद्रीय कानून मंत्री प्रधानमंत्री को सिफारिश भेजता है और जो बदले में राष्ट्रपति को सलाह देता है। तो इसकी लंबी प्रक्रिया है, ठीक है। दूसरे न्यायाधीश मामले उन्नीस सौ तिरानवे में सर्वोच्च न्यायालय के ने फैसला सुनाया कि सर्वोच्च न्यायालय के वरिष्ठ न्यायाधीश को ही सीजीआई के पद पर नियुक्त किया जाना चाहिए जो सबसे वरिष्ठ हो। सर्वोच्च न्यायालय कॉलेजियम का नेतृत्व सीजीआई करता है और इसमें न्यायालय के चार अन्य वरिष्ठतम न्यायाधीश शामिल होते हैं और इसी की सिफारिश पर आप देखते हैं कि आगे की कार्रवाई होती है, एक तरह से आगे कुछ होता है। तो मुख्य सीजीआई इसमें मुख्य न्यायाधीश क्या रहता है, इसमें शामिल रहता है कॉलेजियम सिस्टम में। कॉलेजियम प्रणाली की बात करें तो कॉलेजियम प्रणाली न्यायाधीशों की नियुक्ति और स्थानांतरण की प्रणाली है जो सर्वोच्च न्यायालय न्यायाधीशों के मामले के निर्णयों के माध्यम से विकसित हुई है, न कि संसद के अधिनियम या संविधान के प्रावधान द्वारा। तो संविधान में कॉलेजियम प्रणाली का कोई प्रावधान नहीं है, संसद में कोई अधिनियम नहीं है। और इसीलिए आप देख रहे हैं कुछ समय पहले हमारे कानून मंत्री ने इस पर सवाल भी खड़े किए थे। अगर हम लोग सीजीआई की प्रशासनिक शक्तियां देखें, मास्टर ऑफ रोस्टर, तो मास्टर ऑफ द रोस्टर मुख्य न्यायाधीश के विशेष अधिकार को संदर्भित करता है और मुख्य न्यायाधीश को समकक्षों में प्रथम कहा जाता है। अपनी न्यायिक भूमिका के अलावा सीजीआई न्यायालय के प्रशासनिक प्रमुख की भी भूमिका निभाता है और अपनी प्रशासनिक क्षमता में मुख्य न्यायाधीश विशेष पीठों को मामलों को आवंटित करने का विशेष अधिकार का उपयोग भी एक करता है। सीजीआई किसी मामले की सुनवाई करने वाले न्यायाधीशों की संख्या भी निर्धारित करता है मुख्य न्यायाधीश की बात, सीजीआई यानी कि मुख्य न्यायाधीश ही, ठीक है। और इस प्रकार वह केवल न्यायाधीशों को चुनकर परिणाम को प्रभावित कर सकता है और जिससे लगता है कि वह किसी विशेष परिणाम का पक्ष ले सकता है। और ऐसी प्रशासनिक शक्तियों का प्रयोग बिना किसी सामूहिक सहमति के और बिना कोई कारण बताए किया जा सकता है। पद से हटाने की बात हो तो संसद द्वारा राष्ट्रपति का अभिभाषण प्रस्तुत किए जाने के बाद ही उसे राष्ट्रपति के आदेश द्वारा हटाया जा सकता है और इसे संसद के प्रत्येक सदन के विशेष बहुमत द्वारा पारित किया जाना चाहिए। संसद यानी कि लोकसभा राज्यसभा की बात हो रही है, अर्थात उस सदन की कुल सदस्यता सदस्यता के बहुमत से और उस सदन के उपस्थित और मतदान करने वाले सदस्यों के कम से कम दो तिहाई बहुमत से ये पास होना चाहिए और पद से हटाने का आधार सिद्ध कदाचार या अक्षमता होना चाहिए और अनुच्छेद 124(4 के तहत इसे हटा ये सिद्ध कदाचार और अक्षमता की बात की गई है, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। और वर्ष 2019 में सर्वोच्च न्यायालय ने फैसला सुनाया कि भारत के मुख्य न्यायाधीश का कार्य कार्यालय सूचना का अधिकार यानी कि राइट टू इंफॉर्मेशन अधिनियम 2005 के दायरे में आता है। सूचना का अधिकार आप लोग देखते होंगे, इसके तहत आप लोग सूचना मांग सकते हैं, अपने क्षेत्र की भी मांग सकते हैं। कोई भी काम चल रहा है तो उसमें कितना खर्च आ रहा है, क्या क्या काम किया आपके क्षेत्र के विधायक हों या मंत्री हों या कोई भी हो, तो उनसे भी सूचना आप लोग ले सकते हैं।
और ये आप कम ही लोग आप देखते हैं कि सूचना के अधिकार का प्रयोग करते हैं। अगर आप करोगे तो जो विधायक हो या सरपंच हो या पंचायत कोई भी सदस्य हो, कोई अध्यक्ष हो, जिसके पीछे आप फिर रहे थे वो आपके पीछे लग जाएगा। लेकिन इसमें खतरा भी रहता है। आप में अगर हिम्मत है तो आप ज़रूर कह सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसके बारे में एक सामान्य जानकारी ओवरव्यू ले लिया करिएगा, ठीक है, इस तरह की टॉपिक के बारे में।